जय श्री राधे। संग का अर्थ होता है आसक्ति। हम किसी सच्चे संत के प्रति आसक्ति कर लें। असली संत किसे माना जाए? संसार में जिस व्यक्ति में हमें दैवी संपदा के अधिक से अधिक गुण अभिव्यक्त दिखें, विकसित दिखें, तथा जिनके संग से हमारे अंदर दैवी संपदा के गुण विशेष रूप से बढ़ने लगें, उन्हीं को हम असली संत मान लें और उनकी शरण में जाकर उनके प्रति ही अपनी आसक्ति की धारा को मोड़ दें। किंतु मोड़ सकेंगे तभी जब हम अपने जीवन को इस सांचे में ढालने के लिए प्रस्तुत होंगे। कौन से सांचे में ढालने के लिए? पहला, अपनी जान में भगवत प्राप्ति की लालसा के अतिरिक्त अन्य संपूर्ण सांसारिक कामनाओं को सर्वथा विसर्जित करने की पूरी पूरी चेष्टा करें। दूसरा, इस प्रयास में असफल होने पर उनसे चाहें वह कामना कैसी भी हो, उनसे ही लाज संकोच छोड़कर बता दें, किंतु उन्हें बाध्य करने की भूल न करें, उन पर ही छोड़ दें। वे पूरी करें तो ठीक, नहीं तो ठीक, पर फिर उसके लिए दूसरे के आगे हाथ न पसारें। तीसरा, उनकी प्रत्येक आज्ञा के पीछे प्रत्येक के पालन में पूरी पूरी तत्परता से काम लें। किंतु यह ध्यान रखना चाहिए कि असली संत कभी भी असद रूपात्मक आज्ञा देते नहीं। कभी हमें यह दिखे कि यह आज्ञा तो असत प्रेरणात्मक है तो उसका पालन कदापि न करें। वे उसके न पालन से ही वस्तुतः प्रसन्न होंगे, यदि वे असली संत हैं तो। चौथा, मनमानी चेष्टा साधनात्मक या व्यवहारिक बिल्कुल न करें, जो कुछ करें उनसे पूछकर करें। पांचवा, उनसे कभी भी स्वप्न में भी जागृत की तो बात ही क्या है, कोई सा तनिक भी कपट ना करें। एक और बात याद रखनी चाहिए, असली संत पागल कुत्ते की तरह होते हैं। पागल कुत्ते के काटने पर उसके विष का असर तुरंत नहीं होता, उसके लिए कुछ समय चाहिए होता है। वैसे ही यदि तनिक सी भी श्रद्धा लेकर कभी भी एक बार भी हम उनके दृष्टि पथ में आ गए हैं तो उन्होंने भी अपने अहेतु की कृपा से परिपूर्ण आंख रूपी दांतों को हमारे तन में, इंद्रियों में, मन में, बुद्धि में, अहमता में गड़ा ही दिया है। पागल कुत्ते का काटा हुआ व्यक्ति कालांतर में कुत्ते की भांति हू हू करने लगता है। यहाँ तो इसका इलाज भी संभव होता है, किंतु असली संत की आंखों से निकलकर कृपा भरे दांत उसे छू गए हैं तो वह देर सवेर संत बनकर ही रहेगा। जय श्री राधे। जय श्री राधे। संग का अर्थ होता है आसक्ति। हम किसी सच्चे संत के प्रति आसक्ति कर लें।